भावी आईए भावी तश्रीफ लाईए वो कहा है कुछ कर बढ़ा यही क्या अपने अपने से तुम्हें काना खिलाया तुम मुझे भावी कहते हो कि सब्सक्राइव… तुम्हें तुमने मेरे पेट में चाद किम्हें बार दिया हुआ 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 pos झाल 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 टिस तार भाइब है भRIकाति तारा अईब है तुछाओ टुछाओंगा भाइब है नहीं, बुछाओंगा भाइब है फश्टाओंगा थाल आर नहीं है प्रवार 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 प्रवा कि अच्छ बोल रहा हूं जनाब में सुरेश बोल रहा हूं जैसे आपने खाता सारे बंदुबस्त हो गए होश्यार रहो रेल्वेश टेशन बस स्टेंड एरपोर्ट सभी जगहों पर तलाशी करो सुल्तान किसी भी हाल में फराद नहीं होना चाहिए तुम ही मेरी रानी हो मैं तेरा राजा हूं क्या हुआ गल्यमें इन्फेक्शन हो रहा है तो उसमें इन्फेक्शन कैसे होगा जनाब आप जानकर भी अनजान मत बनिया जनाब क्यों, नया टेंडर है क्या? टेंडर क्या जनाब, आपके आने से कब एक रोज सुर, एक रोज हिरंद और एक रोज खरगोश पका के खाते थे, आपके आने के बाद यह मुम्किन नहीं हो पा रहा है, जनाब, अगर आप इजासत दे तो यह खरगोश पकड़ कर, मसाला भर के खाएंगे जनाब, आपने जीब क्यों रोग दी? इनसान को काट कर बिर्यानी बना कर हजम करने वाले लोग यहां रहते हैं, तुम्हें भी उनके पास भेज़ दू? समझिये जनाब, आप कौन हैं, जंगल के रेंजर हैं, और मैं कौन हूँ, जंगल का चोकिदार, हमारे अलाव इस जंगल के उन जनवर को खाने का अख्तियार और किसे है? यही बात मुझे समझाने के लिए, दूसरे तरीके से बोलो, आप फॉरेस्ट अफसर हैं, और मैं ठार अचोकिदार, जानूरों की हिफाज़त करना हमारी जिम्मेदारी है, हमारे अलाव और कोट करेगा? इसके दे गाड़ी रोकने की क्या जूरत थी जनाब, बिना रोके समझाता तो भी समझ जाते हैं, अरे सुनिये, वो देखिये हिरन, बहुत खुबसूरत है सुनिये, रुकिये, आप कहां जा रहे हैं, तुम बहुत देखिजाओ, हिरन को मत मारिए गोली किस ने चलाई, कौन है वाँ, हेलो कौन हो तुम, जो फरार हुआ वो कौन था, कितने रोज ते तुम लुग हिरन कर शिकार कर रहे हो, कमोन, जबाब दो गूर क्या रही हो, मुँ में जुबान नहीं है, गूंगी हो क्या गूंगी हो तो क्या हम तुम्हें बख्ष देंगे, चलो, कमोन, चल, तेरी अब डिंग डॉंग है इनका अंदाज देखिए, जैसे निका की वही बीवी की तरफ बैठी हुई है मोतर में, क्यों जी, हम लोग तो मिर्च मूँ से चबाते हैं, लेकिन आप निगाहों से ही चबा लेंगी क्या, या खुदा, या खुदा, या खुदा, या आरन में की बहन लग रही है, इनके बैठती ही टायर पेंचर हो गया जनाब, है तुम खामोश रो और जाके टायर बदलो, ठीक है जनाब, ठीक है, अब पता नहीं क्या होगा, आज का दिन ही खराब है, जनाब, नोई स्टेपनी जनाब, या खुदा, ऐसा करें तो बहतर होगा जनाब, आप टायर ले जाके प पंचर बनवा कर लाओ, और आप इस खूब सुरत बला की हिफाज़त करेंगे, यहीं तबदीली है, तो सोच कहा रहे हो, फारन जाओ, ठीक है जनाब, तो निकल जाते हैं, ने, ने, टायर निकालना है, लड़की को तना छोड़कर जंगल से तुम फरार होकर आ गए, तुम हुआ नहीं, तुम क्यों दुलन की तरह सर जुका कर खड़े हो, बेटा, पहले उस फॉरेश्ट ऑफीसर को मामला दर्ज करने से रोको, अगर रेणुका ने अफाय आर पर दस्तकत कर दिया तो, तो मैं कहाने क्यावा खानी पड़ेगी, तुम जाओ, सुनो, मुलाजीमों क सांप दिखा तो, जुबान खुल गई, और हिरन को मारने के बाद तुम्हारी जुबान बंद हो गई थी, हाँ, कौन हो तुम, तुम्हारा नाम क्या है, गुंगा बनने का ड्रामा क्यों कर रही थी, बताओ, मेरा नाम रेनुका है, मुराई गोडन में मेरे रिष्टेदार रहते हैं, आखरी बस निकल गई, एक शक्स जीप से जा रहा था, मैं उसके साथ बैठ गई, वो हिरन को मारने वाला है, इसका इल्म नहीं था, गोली के आवाज सुनकर, मैं जीप से उतर कर फरार हो गई, गो में मारने के लिए नहीं दिखाई, चलो उठो, मैं उठ नहीं सकती, क्या हुआ, मुझे भूक लगी है, पाकत नहीं है, पाकत खत्म हो चुकी है, तुम तो बेहर ड्रामे बास हो, मैंने कर रात को खाया था, खाने वास्ते कुछ मिलेगा, क्या, ऐसा लग रहा है कि भूक से जानवर तुम्हारा शिकार कर लेंगे, क्या जबर्दस्त अधकारी की मैंने, ये लड़का तो फस गया, बहुत धूप, हेलो मांकी जी, मुझे प्यास लगी है, मुझे भी अपने साथ ज़रा पीने दोगे, ये क्या, स्पेड का पाले बहुत खटा लग रहा है, खरपालाओ पालाओ पालाओ आप। अबेड विपलो आप। बढ़ाओ आप। येकिणा मेरी टायर रहा है, धेराख्वा दूप। अबर जब्चति है, जब्दस्तित अबाड़ ज़रेख्यराओ तो लेवल तो बड़े, जुनाब्र ये अबड़े। ये जवारेख्याओ बखवास मत करो, जल्दी से टायर बदलो, अंधेरा होने से पहले हमें यहां से निकलना होगा वो आ गए वो जीप में फरार होने वाला यही शक्स था न? सिर्फ ड्रामे बाजी नहीं हो तुम, अफसाना सुनाने वाली अफसाना निगार भी हो रेनू, यहां हो नहीं, हिरन को मारने वाला जब तक गिरिफ्तार नहीं होगा, यह कहीं नहीं जाएगी ऐसी बात है, हिरन को मारने वाला यह है, चाहो तो केस दर्ज कर लो, क्यों? तुम यह हिरन को मारा है न, बलो मैं नहीं मारा जनाब किससे मारा तुमने? डबल बैरल गन से क्या? कर मरी है वो उस बेजुबान जानवर के आसु की किमत दे सकते हो क्या दे सकते हो जमीन पर बहे खून को इकठा करके दे सकते हो क्या दे सकते हो यह काम तुम नहीं कर सकते शराफ़ से जनाब से माफी मांग लो शेहर में इंसान को मारना मुश्किल है लेकिन जंगल में मारना बहुत आसान है मार कर जानवर पर इल्जाम भी लगा सकते हैं तेख क्या रहे हो मारो इसाइब कर दो कि अभी तो गुगी की तरह वह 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 कर रहे थी अभी उसे कैसे पुकार रहे हैं सुनिये सुनिये झाल सुनिये सुनिये, हाई वहाँ्स के चुफ के सी बहु कर दो के यह वहां स्रेटल प्र जानवरा क्ली से कर दो दो क्ली सक करोंड़ी कर सके की तplo vision प्रोकी कर दो, क्योंने ऑवा करताई, ऑप עु जाँ जाँ जो, क्यों जाँ रुका जाँ, रुका ए जाँ अरज जनाब बोल्ट टाइट नहीं है जनाब टैर का बोल्ट टाइट नहीं किया जनाब चर्रेट लू के तामें कि अंद हुंद है अंद है में अंद है कि आपり कि अ DV का गले चुर्ड पूज तामें कर दो शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया ऐसे क्यों देख रहे हो चुडैल की मानीन लग रही हो तुम्हें देखकर मैं खौफ जदा हो रहा हूं जाओ जाकर नहालो बदबू आ रही है गुशल खाना कहा है क्या कहा यहां पर गुशल खाना नहीं मिलेगा नजदीक में ही चलो अहां बेहत खूपसूरत है यह कितना गहरा होगा मैं कभी कूदा नहीं लेकिन तुम डरो नहीं मैं हो ना तुम कूद जाओ अहां मगर मचोगा नहीं चलो जाओ के आहां मैं तो जर्ण और नहीं को में लोगों नहीं को सबस्कूर आपफूर जंगाल में पता नहीं कहां का आप लोगों डूंड रहा थैं लेकिन आप लोग तो यहां है अहां, मोतर्मा मस्ती से ना आ रही है और आप यहां बैटकर मसे ले रहे हैं जनाब जनाब, यह कपड़े कितने गंदे हो गए आप एक काम कीजिए अभी आप शहर जाकर स्टोर से अपने लिए पैंट कमीज और मोतर्मा के लिए साड़ी लेकर आईए जनाब यह समझाने के लिए तुम दूसरे तरीके से बोलो आप यहां मोतर्मा की खुबसूरती का लुथ उठाईए और मैं पागल शहर जाकर आपके लिए पैंट कमीज और उनके लिए खुबसूरत सी साड़ी लेकर आदाँ तुम अब खड़े क्यूं हो जाता हूँ जनाब ऐसे क्यों घुर रहे हो और तुमने कमीज उतारी अरे तुम कभी भी अच्छा नहीं सोच सकती हो क्या मैं इस जानी मुढकर कमीज उतारता हूं तुम उस जानी मुढकर अपना टॉप उतार लो सब दी लग रही है कब तक कैसे ही रहना पड़ेगा जब तक कपड़े सुख नहीं जाते तब तक तुम इसे पहन लो और अपने कपड़े सुखा लो अगर हकीकत में तुम्हारा ख्याल है कि मैं मदद कर रहा हूं तो तुम्हें भी मेरी मदद करनी चाहिए क्या करना है बस यह बता दो तुम्हारा बाबू कहा है बाबू बाबू यह क्या हश्र हो गया है इतनी कम उम्र में तुम अपना पैर गवा दोगे मैंने सोचा भी नहीं था यह क्या हुआ यह कैसे हो गया अभी पैर कहां मिलेंगे बाबू उस शेर ने तुम पर वार किया तो हमारे जराब ने आकर तुमको बचा लिया इस सेफा यार पर दस्खत करो कि उस हीरन को तुम नहीं मारा है नहीं तो मैं उस शेर को छोड़ दूगा दस्खत कर दो पंगा मतलो अभी तुम्हारा आदा इससा बाकी है उसे छोड़ दिया तो और छोटे हो जाओगे जराब शेहर में इंसान को मारना मुश्किल है लेकिन इस जंगल में नहीं यहां जानवर पर इर्जाम लगा सकते हैं मरने से बहतर दो साल के खैद की सजा काटना है मेरी बात मानों दस्थखत कर दो दस्थखत कर दो करो हां शुरू हो जाओ हां मेरा पर मेरा ठीक है मिरा बिल्कुल ठीक है तो दोडर ऑन कौन है कैसा आदमी है ये सब मैं नहीं जानता मुझे ये भी नहीं मालूम कि ये आदमी कहां से आया है ए बिस्टर तेरी हिस्ट्री निकलवा कर तुझे सबक सिखाऊंगा मैं मुझे कब तक ऐसे ड्रामा करना होगा आप से, मैं आप से सवाल कर रही हूँ आप जो काना खिलाते हैं उसके लिए मैं घर पे ही पड़ी रहूँगी हर तीन महीने में आप अपना हुलिया बदल देते हैं जब जी में आता है जानवर की तरह अपने प्यास बुझा लेते हैं आप मुझे शादी के मंडब से उठा लाए और मेरे गले में मंगल सूत्र पहनाया लेकिन आप मेरे साथ ऐसा सुलूक करेंगे मैं ये नहीं जानती थी मैं मान ना बनूँ इसलिए आपने मुझे हामिला नहीं होने दिया मैं अपने बच्चे की अम्मा हूँ दुनिया के सामने ये कहने का हग नहीं देना चाहते हैं क्या तुम मेरी बीवी हो ये बाहर पता ना चले इसलिए यहां मकड़ी के जाले के तरह तुम महफूज हो जिस वक्ट दुनिया को ये खबर होगी कि तुम मेरी बीवी हो तो उसी वक्त क्यों इस तरह के पागलपन वाले सवाल करती हो इस सुल्तान के मुतालिक अच्छे से जानने वाली तुम ही हो किसी भी रिष्टे नाते से मैं वाकिफ नहीं हूँ ये सबसे जाकर कह दो मैं पैसे के लिए मरूगा भी और मारूगा भी कौम ना बदल कर मैंने अपना काम बदल दिया जानती हो क्यों सुल्तान के माफिक जीने के लिए हाँ मैं बाश्चा हूँ ए नूर बेटी उसे इस तरह हैवान बनाने वाली गुनाहकार मैं ही हूँ बेटी अपनी दुश्मनी का इंतकाम लेने के लिए मैंने उसकी कुर्बानी दे दी सोचा कि साप को पाल रही हूँ मगर वो साप तुझे डसेगा मैं नहीं जानती थी उसके वालित कमम जिला में रहने वाले किसानों को डरा कर उनकी जमीन हड़पने वाले जमिनदारों पर हमला किये जब देह्शत गर्दों को मालूप हुआ कि पुलिस बंदुकों के साथ जमिनदारों की मदद कर रही है तो उन्होंने उन पर हमला किया गुस्टे से उनके उपर हमला होने की बचे से पुलिस वाले भाग गए लेकिन सी आई की गोली से मेरे शोहर जखनी हो गए अपनी बेज़िती सहन ना कर पा रहा जमिनदार गुस्टे से बॉकलाया हुआ था ग्यारा लोग हमें सुकून से सोने नहीं दे रहे हैं इस खयाल से उन्होंने पुलिस वालों को धंकी दी और सी आई पर दबाओ बनाया कि किसी भितरा मेरे शोहर को पगड़कर जमिनदार को सौब दे किसी भितरा मेरे जखमी शोहर दवा की दुकान पर दवा लेने आएंगे इस खयाल से पूरी साज़िश की गई लेकिन पुलिस की गिरफ में मेरा बेटा आ गया बता बाकी के दस लोग कहा है मेरे मरने के बाद तुम्हें मारने के लिए उन लोगों को जिन्दा रहना चाहिए भले जान चली जा लेकिन नहीं बताऊंगा मेरे बेटे को कुछ मत करो छोटे बच्चे को मार कर क्या फायदा इसके शोहर के सामने ही इसकी आप रूल उट लो नहीं जमीदारों के खिलाब जाने का अंजाम ये होता है तुम्हारा शोहर पुलिस के हमले में मारा गया यही बोलना नहीं तो ना तो तू जिन्दा रहेगी ना तेरा बेटा जिन्दा रहेगा मेरे शोहर को मार कर मेरे जिन्दगी का तमाशा बनाया था उन लोगों ने इन तकाम के लिए मैंने अपने बेटे को ही हथियार बना दिया इस तरह से मैंने उसे बच्पन में ही कातिल बना दिया पुलिस और जमिंदार का नाम सुनते ही उसे नफरत होने लगी जंगल में सर्दी से बचने के लिए आग जलाने पर पूरे जंगल में ही आग लग जाएगी इसका मुझे इल्म ना था और उसके जिंदगी बरबाग कर दी मैंने मेरा बेटा भी उग्रवादी बनेगा बजाए इसके कि वो देहशतगर्द बन गया उसे वापस इंसान बनाना नामुम्किन है तमसे निकाह करके उसने मुझे भी नौकरानी बना दिया पता नहीं और कितनों से निकाह किया होगा मामुजान हम यहाँ आपसे दुआए खैर लेने आये हैं मामुजान मेरे बेटे को गरिफतार करवाने वाले के साथ मंगल सूथ बंदवा कर यहाँ आकर मुझसे दुआए खैर मांग रही हो तुम्हारी बेटी को क्या जवाब देना तुमी देखो जाने दीजे ना, माफ कर दीजे उसे क्या माफ कर दूँ, तुम मेरी बेहन इसलिए मैंने तुम पर रहम किया तुमारे शोहर के इंतकाल के बाद तुम यहाँ अपने भायजान के पास आई तो मैंने तुमारा तुमारी बेटी की देखभाल की मैंने उसे तालीम हासिल करवाई उसके बदले में ये तोफा मिला अब ये कयामत तक ना भूलने वाली बात हो गई है सुनिए जनाब आप गलत करने वाले का साथ दे रहा हैं इससे आपकी सीरत पता चलती है मैं बे फिजूल सडक पर घुमने वाला कोई आवारा इंसान नहीं हूँ एक फॉरस शाफिसर हूँ मैं सिर्फ इसे ही नहीं सासू अम्मा को भी खिला सकता हूँ अम्मा जी चलिए चलिए अम्मी जाना चाहती है जाओ जिसने तुम्हे आसरा दिया उस भाईजान के साथ रहोगी या अपने दामाद के सामने हाथ पहलाओगी तुम्हारी मर्जी मैं यहीं रहूँगी भाईया सुनो नेनू ये गुडिया खरीद ले दो साल बात क्यों जब हमारा एक छोटासा बच्चा हो जाएगा तो फिर दो साल तक मुझे भूखा रहना पड़ेगा एह मक कही के आप कुछ नहीं जानते अगर ब्या होते ही बच्चा हो गया तो शोहर को मिलने वाली मुहबबद बच्चे को चली जाती है मैं ताउम्र सिर्फ आपसे ही महबद करना चाहती हूँ अरे वाह अगर ऐसी बात है तो मैं अपनी बीवी को क्या तोफाद हूँ कि अगर और अगर वहा बदलेंगी क्या घर चलो वहीं हुलिया बदलेंगे छोड़िये खारीदारी हो गई इतनी जल्दी सोचा था अमेरिका में ऐसा होता है नकली बंदुग दिखा कर यहां पर भी लुटते हैं नकली नहीं है यह आश्री जिवालवर है सुनिये कौन है आप लोग और यह सब क्या है वह अपने शोहर को ही अपनी दुनिया समझ कर चली गई अब तक उसने अपनी मा के खेरेत जानने के लिए एक फोन तक नहीं किया तुम उसकी फिक्र में परशान हुई जा रही हो जिस तरह आपने शोहर का भूल गई हो उसी तरह उसे भी भूल जाओ मैंने सोचा तुम घर का पता भूल गई हो शायद तुम्हें याद आ गया गुस्य में चली गई थी अब क्या मूँ लेकर क्या आई हो मामू जान मामू जान बुलाने का हक मेरी भांजी को था उससे निकाह करने के बाद तुम मेरी भांजी नहीं हो जनाब, हमारे साफ दोरों से नजर नहीं आ रहे है, मेम साफ बहत परिशान है, सुपर बाजार से उन्हें कोई लेकर गया था, अब तक उनकी कोई खबर नहीं मिली, आप किसी अला अफसर को फोन कर देंगे तो फोन, मेरे बेटे को कैद खाने भेजा, उसकी लानत उसे बक्ष देगी क्या, निकाह करने से पहले लड़के के बारे में पूरी मालूमात होनी चाहिए, हमने ऐसे नहीं कहा था, महबत के मारे बंदर के हाथ में नारियल के जैसे होते हैं, जिस इंसान का पता ना उसके साथ न सहरा होगा, बस कीजे मामुजान, मैं अपने इज़ते नव्स को भूल कर यहां आए हूँ, सबक सिखाने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया, आज के बाद आपके दर्वाजे पे कदम तक नहीं रखोंगी, चाहे मेरी जान ही क्यों ना चले जाए, खुदाहाफिस, एई ओफिसर, मैंने क्या गुनाह किया है जो मुझे इसकदर परिशान कर रहे हो, मैं कोई बदबाश हूँ, बुन्डा हूँ, दाकू हूँ, हस क्यों रहे हो, तुम्हारा ये ड्रामा देखकर, नहीं, ये कोई ड्रामा नहीं है, मैं बेकसूर हूँ, तुम्हारे फैंके बमों से चीथड़े हुए उन लाशों से चाकर पूछो, क्या तुम्हारे हाँ से मनने वाले लोगों की बीवेों से पूछो, जिनको तुमने बेवा बना डाला, क्या तुम बेकसूर हो, आप मेरे बारे में गलत सोच रहें मैं अच्छी तरह से जानता हूँ तुम एक आतंक वादी सुल्तान हो मैं सुल्तान नहीं हूँ, नहीं हूँ, नहीं हूँ आपने एक forest officer को गलत तरीके से गिरिफतार किया इसके लिए हमारा महकमा आपको नहीं बखशेगा अदालत के चक्कर लगवा लगवा कर आपको नौकरी से बरखास करवा देगा फिर चाहे कितनी भी मशक्कत कर लें आपको नौकरी हासिल नहीं होगी मुझे मेरी नौकरी की कोई फिक्र नहीं है अगर तुमने एकबाले जुर्म नहीं किया तो तुम्हारे जिस्म का कोई हिस्सा सलामत नहीं रहेगा अगर असल मर्द हैं तो सब को बाहर भेजिए और दर्वाजा बंद करके ताला लगाकर मेरी हटकरी खोल कर देखिए तब आपको अंदाजा होगा कि असल मर्द कौन है अभी तक तुमने लाठी की मार खाई है इसलिए तेरी हड्डिया सलामत है मेरे हाथों की मार से तेरी हड्डिया चूर चूर हो जाएंगी रुखिये रुखिये जनाव रुखिये रुखिये जनाव उस गाड़ी का पीछा कीजिए जनी मेरे शोहर कहा है कौन है आप मेरा नाम रेनुका है सुपर मार्केट से मेरे शोहर प्रित्वी को लेकर गए थे आप देखो मौतरमा तुम्हें शायद कोई गलत फहिमी हुई है प्रित्वी कौन है वाकर में मुझे कोई इल्म नहीं सुपर मार्केट से मेरे शोहर को आपने ही अगवा किया बकवास है यह मेरे शोहर को आप क्यों लेकर गए नहीं बताएंगे तो मैं अभी बताते हूं बकवास क्या होता है अभी तक औरस समझ कर पूरी इज़्जस से बात कर रहा था यह बताओ तुमारा शोहर कौन है मुझे बलेक बिल कर रही हो ओश यार शेर की मानिंद दहार मार मार कर गला सूग गया लगता है क्यों सही कहाना मैंने जूट को हाकिकत में बदलने वाले पुलिस वाले से जबान लड़ाना बिना सलहा के लड़ाई लड़ने जैसा है इस खयाल से मैंने खुदी बात करना बंद कर दिया बात करना बंद कर दिया तुम्हें अपना नाम बताना चाहिए अपने गाउं का नाम बताना चाहिए अपने बारे में बताना चाहिए मेरा नम पृत्वी राज है, मैं नर्सापुर का फॉरेस्ट अफिसर हूँ मेरे हाथों से बच कर फरार हुए उसके दूसरे ही रोज तु फॉरेस्ट अफसर बन गए तुमने सोचा कि सरकार से बचने के लिए सरकारी अफसर बन गए तो बिलकुल महफूज रहोगे नर्सापुर के फॉरेस्ट अफसर बने होना, ये रहा तुम्हारा अपॉइंटमेंट ओर, जवाब दो श्रीकृष्ट ने जब हिदायत दी, तो अर्जुन को इल्म हासिल हुआ, अब आपको कैसे इल्म होगा कि मैं ही पृत्वी राज हूँ ये तुम्हारी तस्वीर नहीं है, ये है डॉक्टर प्रताब, ये है इस्पेक्टर आज़ाद, ये है साइन्टिस्ट जगत, ये वेंकर ट्रतनम का कतल करने के लिए मेरे सामने आये थे, और अब तुमने नर्सापुर में फॉरेस्ट अफसर बनने का खुलिया अपना लिय मुझे लगा था कि आप नहा कि मेरे पीछे पड़े हो, लेकिन अब मुझे यल्म हो गया, कि कोई और मेरे जैसा दिखता है, अब उसी गलत फैमी में आपने मुझे गिरफतार किया है, जानता हूँ, रेणू का कौन है, रेणू, मेरी बीवी, महरबानी करके उसे परिशान मत करना, मुझे से मुहबत करके निकाह किया उसने, और अपनी वालिदा और मामा से जुदा हो गई, वो ये सोच कर परिशान हो रही होगी, कि मैं कहां हूँ, बस एक मरतबा, एक मरतबा मेरे जिन्दा होने के खबर मेरी बीवी को दे दीजिए, पहले ये बताओ कि इस शहर नहीं है, जनाब अशोक, जिन पेपर्स को आप तलाश रहे हैं, कहीं वो ये तो नहीं, आपने इनके शोहर के साथ जो कुछ भी किया है, वो सरासर गैर कानूनी है, और हमारे पास इस बात का सबूत है, उस ख़त और फाइल से मेरा कोई वास्ता नहीं है, तो फिर इसका किस किसे वास्ता है, बताईए, किसी और अफसर का, और वो अफसर कौन है, ये खुफिया जानकारी है, साजा नहीं कर सकता, हमारे पास और कोई रास्ता नहीं है, हमें आपके घर की तलाशी लेनी पड़ेगी, ये है कोड का होकम, आपको मुझे पर यकीन नहीं है, लेकिन पुरे घर में कहीं नहीं मिले जनाब, ठीके चलो, अब तुमारा शक दूर हुआ, नहीं, यकीन हो गया, खुदा जमीन पर आकर कहेंगे फिर भी नहीं मानूगी, मेरी आखे मुझसे दगा नहीं कर सकती, मेरे शोहर को आप ही लेकर गए थे, मैं दीवी सावितरी की तरह करोंगी, मुझे कानून और इंसाफ पर यकीन है, वही मेरे शोहर को मेरे पास लाएगा, तुम काम्याब हो, पृत्वी को रिहा करो, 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 पृत्वी को पुलिस ने आपके शोहर को गिराफतार नहीं किया फिर भी आप धर्ना क्यों दे रही हैं पुलिस ने कभी कुछ बताया है मंदिर से कितना सोना मिला उसकी हकीकत बताई कोई देहशतगर्द मारा गया तो वो एंकाउंटर था या भगा कर पीछे से गोली मारी गई बताया अभी यहां पर पचास से सो अड़ते नजर आ रही हैं अगर 48 गंटे में इस मसले का हल नहीं निकला तो मुल्क की सभी महिला मंदल एहतिजास करेंगी हमारी मुतालिबाद यस जनाब सी बी आई अफसर मुस्तफा सहाब आये है आदाब जनाब आदाब मुस्तफा जनाब आये आये तश्रीफ रखिए जब हम हम जबा हैं तो दूसरी जबान क्यों जनाब महफी चाओंगा दिल्ली में हूँ तो हिंदुस्तानी में ही बोलना होगा न हाँ हैदराबाद सी बी सी आई डी से आई हुई फाइल है जरा इपर देख लीजी सुल्तान के मुगालते में एक शख्स को गरिफतार किया गया उसकी बीबी सेकरेटेरियेट के सामने एजिजास कर रही है सेशन शुरू होने वाला है पार लिया मैं ठेल जाएगी हैदराबाद में गरिफतार शख्स सुल्तान है या नहीं इसके पूरे मालूमात मुझे 48 घंटों में चाहिए जनाब हमारी खूफिया जानकारी के मताबिक सुल्तान इंडिया में है ही नहीं फिर वो कहा है चेर्स आप तो नहों बहाँ चाहिए क्यों? क्यों? सुल्तान हकुमत करने के लिए कुर्सी चाहिए ना कि शबाब और शराब तुम पागलों की तरह पीते जा रहे हो बाश्या के ये सब शौक होते है जितनी लड़कियों से महब्बत करता है अतना ही मशूर होता है लेकिन हकुमत करने के लिए आपको जिन्दा भी रहना चाहिए आप शराब के चक्कर में किसी रोज गिरफतार हो गए तो है? मुझे गिरफतार करने वाला हिंदुस्तान में पैदा नहीं हुआ कभी-कभी मुझे खुद पर याकीन नहीं होता कि मेरा जिस्म मेरे साथ है या नहीं आपके पास आपकी हिम्मत है तो हमारे साथ हमारा डर है आपको भारत का सुल्तान बनाने के लिए हैदराबाद को मरकस बना कर इंडियन आर्मी के सबी ठिकानों पर मिसाइल से निशाना लगा कर एक सेकंड, एक सेकंड, सिर्फ एक सेकंड और सब खात मूँ नहीं, आप चाहे जितने लोगों को मारने का हुक्म दे चलेगा, जंग कोई गुना नहीं है लेकिन मेरे मुलकी एक इंज जमीन भी तबाह हो, मैं इसके लिए राजी नहीं हूँ तुम्हारी बात सही है, तुम जानते हो कि मैं तुम्हें ताच पहनाना चाहता हूँ लेकिन हिंडुस्तानी हुकूमत तुम्हारे सीने पर गोली डागना चाहती है यह सब आपकी उल्जन और खौफ है नहीं, यह देखो, हिंडुस्तानी हुकूमत ने तुम्हें ग्रफतार करने का काम इस CBI अफसर को दिया है इसका नाम क्या है? मुस्तफा मुस्तफा अब तुम हो जाओ सफा सुनिये जनाव, क्या आपके पास लाइटर है? जरूर बहुत बहुत शुक्रिया जरूर कर दो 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 कर अशोग बोल रहा हूँ दिली से मुस्तफा बोल रहा हूँ आदाब मुस्तफा साब कैसे है जनाब अभी बम धमाके से बच के बाहर निकला हूँ क्या? जी मेरे सामने सुल्तान बम फेकर फरार हो गया बहुत लोग हलाक हुए पर कितने जखमी हुए हैं मालुम ने सुल्तान मेरी गरफ्त मैं तो वहाँ बम कैसे फैक सकता है? कुछ गडबड है मैं आ रहा हूँ बकरे को हलाल करने से पहले खिलाया जाता है तो क्या तुम भी मुझे उसी तरह तयार कर रहे हो डॉक्टर? ये मेरा पेशा है यहां अपनी जिम्मेदारी समझने वाले बहुत कम लोग हैं सिखाऊंगा मैं सब को सबक सिखाऊंगा आपका शक खत्म हो गया क्या जनाब मुस्तफ़ा? बढ़ गया क्या? जी हाँ एक बेगुनाह को परिशान करने के लिए आपने मुकदमा दायर करूँगा आपने ये गलत किया है जनाब मुस्तफ़ा मैं आंधरा का अफसर हूँ और आप दिल्ली की अफसर है कहते हैं कि CBCID और CBI के 20 सास बहु जैसे रिष्टे हैं आप इसे हकीकत में थाबित करना चाहते हैं क्या? नहीं जनाब अशोग ये सुल्तान नहीं है मैंने सुल्तान को करीब से देखा है मैंने भी सुल्तान को काफी करीब से देखा है मैंने भी सुल्तान की आखों में शेर की ताकत देखी है और वही ताकत मैंने पिर्थवी की आँखों में भी देखी अब मुझे समझ में आ गया है कि आपको सुल्तान का खौफ है बीवी बच्चों का खयाल आ गया तो दहशत गर्थ से क्या उलजना ये सोचकर इस केस से बचना चाहते हैं आप यही हकीकत है ना एहमको जैसी बातें मत कीजिये सुल्तान ने मुझे खत्म करने के लिए बम फेका था उस हाथसे से बचके मैं पिर्थवी को भचाने आया हूँ यहां तश्रीफ राय आपको पांस मिनट भी नहीं हुए फिर प्रित्युराज वो नहीं है ऐसा आपने कैसे समझ लिया हिटलर अपनी तरह तीन हमशकलों को हमेशा अपने साथ रखता था जानते हैं क्यों क्योंकि दुश्मन उसे हिटलर समझ कर मार देंगे यहां भी कुछ ऐसा ही हुआ है समझ गया वो पकड़ा गया इसी लिए उसके हमशकले ने दिल्ली में बं फेक कर यह पूरी तरह से यकीन दिलाया कि सुल्तान दिल्ली में ही है और आपने यकीन कर लिया आप से बहस करना बेकार है वजीर अदाखला ने यह मामला मुझे सुपुर्ट किया है मुझे मुनासिब करवाई करनी है इसका ताला खोलिए रिहा कीजिए ताला नहीं खुलेगा इसे रिहा करने का हुक्म नहीं है अभी मैं वजीर दाखला को कॉल करके आपको बरखास करवाऊंगा मैं वजीर आजम को कॉल करके रियापॉर्टमेंट और हासर कर लूँगा समझने की कोशिश कीजिए जनाब अशोग ये सुल्तान नहीं है ये पृत्वी राज है नाई नाई ये सुल्तान है नहीं ये सुल्तान का हमशकल है जनाब आपने सही फरमाया हमोश अब अम्मा बेटा प्रत्वी त्यार मोहबत बाद में ये तुम्हारा बेटा है क्या जी जनाब ये एकलौता है या आपके जुड़वा बच्चे पैदा हुए थे बोलियो महतर्मा आपका बयान इसका मुस्तक्बिल तय करेगा नहीं प्रत्वी इकलौता बेटा है बस हो गया इन्हें लेकर जाईए चलिए जी अशोक सहब किसी ने किसी रोज हकीकत सामने आएगी तब मैं हवालात से बाहर होँगा और आप सलाखों के पीछे अब तुम क्यों रो रही हो तुम्हारे सामने ही वो जहनुम की सजा काट रहा है तुम्हारे बयान से बच जाएगा वाकिफती तब भी छोड़ कर आगे अगर तुम कह देती वो जुड़वा बच्चों में से एक है तो बेकसूर साबित हो कर रिहा हो जाता अगर कहती की जुड़वा बच्चों में से एक है तो वो सवाल करते की दूसरा कहा है तब दुनिया को खबर हो जाती की वो दोनों मेरे बच्चे नहीं है अगर नहीं कहोगी तो प्रित्वी को साजा हो जाएगी सारस्वती वो सुल्तान नहीं है, मालूम होते ही उसे रिहा कर दिया जाएगा फिर वो अपने आसल वालिधा को ढूलने जाएगा मैं अशोग, CBCID मैं मुत्फ़ा, CBI मैं चकधर राओ, रिटायर्ड मिलिटरी अफसर आपने जो बाते कहीं वो हकीकत है, पिर्थवी हमारी आउलाद नहीं है कमाम नगर, जिले में एक छोटे से गाँप लेटू में पैदा हुआ गरीब का बच्चा है हमारी आउलाद नहीं होने की वज़़ा से जुड़वा बच्चों में से एक के लिए एक हजार देकर गोद ले लिया था वही वो पिर्थवी है हम उसके सगे वालदे नहीं है लेकिन मिलिटरी के डिसिप्लीन से हमने उसकी परवरिश की है जिनाब अशोग, अब पिर्थवी पे यकीन करके उसे रिहा कर दीजिए रिहा नहीं करूंगा इतनी बाते होने के बाद भी आपको यकीन नहीं हुआ क्या मोजे यकीन है फिर उसे रिहा करने में क्या परिशानी है सुल्तान को गिरफ़तार करने के लिए हमें प्रिस्वी की शकल में एक हथियार मिला है आपने उसे हवलात में डाल कर बहुत बड़ी सजा दी है इस बात को लेके वो आपसे बहुत खफा है आपको उम्मीद है कि वो आपकी मदद करेगा कोई बात नहीं, आपकी मदद ही करेगा हिरासत में लीजिए, ये नेक काम आप ही कीजिए नहीं भाईजान, मेरे बेकसू बेटे को दुबारा हिरासत में मत रखिए नया करके मेरा बेटा मुझे वापस कर दीजिए नहीं, उसे ले जाएए ये क्या कह रहे है सरसती, सरहत पर जब मेरा पैर कटा था तो मैंने अपने सीनेर अफसर से क्या कहा था, जानती हो पैर कट गया तो क्या हुआ, जान तो अभी बाकी है मैं अपने मुल्क के लिए लड़ूँगा लेकिन वो राजी नहीं हुए अब हुमारे बेटे को मुल्क के लिए कुछ करने का मौका मिला है उसे जाने दो, जनाब ले जाएए अच्छा एक बात बताओ, मेरी समझ बे नहीं आ रहा है कि वो तुमारी हैसियत देखकर अपने घर की बहु बनाना चाहते थे क्या मेरे पास क्या कमी है हाँ बताओ, पता मेरे सहेलिया में इसे क्या कहती है क्या शादी की पहली रात तुम्हारा हुसन देखकर तुम्हारे शोहर तुम्हारे कबजे में आएंगे देख लेना तो तुम्हारा जिसम इतना खराब है क्या अब देखें क्या हश्रकती हूँ रुक चाहिए रुको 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 रुक ये अभी बताती हूँ मैं तो तुमसे मज़ाग कर रहा था और तुम संजीदा होगी ऐसा भी कोई मज़ाग रहता है अब दस रोज तक इसे खाने की कोई दिक्कत नहीं होगी तो क्या हमें मार देगा यह हम मिलेंगे तब अरे अभी नीचे नहीं तरना चाहिए कुछ देर बाद वो खुद ही चला जाएगा ऐसा लगता है यह भालू कुछ जादा ही गुस्से में है यह एक हफ्ते तक हमारा इंदजार करेगा इससे बचने का अब एक ही तरीका है इसे अपनी कमीज देता हूं यह मुसलसल क्यों देख रहा है यह मर्द और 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 पर फर्क नहीं जानता इससे सुर्ख रंग से चीड़ होती है जैकेट उतार कर फेक्ड़ों मैं नहीं उतारूंगी अरे चलो जल्दी उतारो यहां कौन है देखने वाला आप नहीं है क्या मुझे शर्म आ रही है अ उतारो उतारो आप बन कीजिए उसके बाद ही उतारूंगी यहां खुदा देखो वो चला गया अब नीचे उत्रे क्या हो सकता है वो यहीं पर कहीं छुपावा हो मैं जाकर देखता हूं तुम यहीं रहना यह भी नहीं जनाब यह भी हो गया और कितना बदलना पड़ेगा खुलिया की बात दफा करो जब रेनु घबरा कर उतर रही थी तो तुम उसे घुर क्यों रहते है पता नहीं किस तरब से कौन सा जानवर आ जाए डर से पेशाब निकलने वाला था खुलिया बदल कर देखे तुम्हारे जैसे मददगार ना हो तो सफलता ही नहीं मिलेगी यह सई हो जनाब मगर आँ अजन्ता के बुतों से खुबसूरत है अभी उनकी तारीफ करनी जरूरी है क्या अरे तारीफ क्या ऐसी नंभा की तो इबादत की जाती है मेरी तो बिन मांगे मुराद पूरी हो ग मिलवानिक एक तरकीम है मेरे पास वढ़ा बेवानिक जाल की जाल कि अरे तो फिक। कर कि तो स्पति है कि वगये नंता कै 대ऄडराय मिलूरा कि को दलती है एई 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 यह हेलिकोप्टर कहा जा रहा है क्या मुझे इस जजीरे पर रहना पड़ेगा अगर मेरी बात मानोगे तो तुम्हारी जिन्दगी खोशाल होगी मानना पड़ेगा आपके पास तु बुलेट है वंदे मातरम कहने वालों को अंडमान जजीरे पर ले जाते थे मैंने किताबों में पढ़ा है आज सामने से देख रहा हूँ तुम अगर हमारा साथ दोगे तो तुम्हारे और इस मुल्क के लिए बहतर होगा यह हतकड़ी खोलिए तो ही मैं अच्छा करूँगा अशोग इसके साथ मुझरिमों सा सुलुक क्यों कर रहे हैं हतकड़ी खोल दीजी नहीं यह शादी की पहली रात का दूला लग रहा है हतकड़ी खोलना बेहती खतरनाक होगा अशोग इससे हमें अपना काम निकलवाना है इसलिए अच्छी बात नहीं है मैं हतकड़ी खोल रहा हूं यह लिजे चाबी अगर कुछ गलत हुआ तो मेरी जिम्मेदारी नहीं होगी हाँ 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 वाकई इंसानियों तो सिर्फ आप में है और उन्हें देखिए उनमें जराव इंसानियत नहीं है अच्छो इसने मेरी आखों में रिद छोट दिया आपकी किसमत अच्छी है कि इसे मिर्स पाउडर नहीं मिला तुम पे रहम खाके मैंने तुछारी हत्तरी खोली और तुम फरार होने की कोशिश करें तुम कहां भागोगे तुम नरी सामने से फरार हो जाओगे देखो यह मुझे काट रहा है यह बहुत भूखा है आप इसे लजीज लग रहे हैं आपको खाना चाहता है अरे वह तुम फरार हो गया फरार होकर आखिर कहां जाएगा जंगल के चारो तरफ समुंदर है अंधेरा होते ही खेमा डुड़कर खोदी वापस आ जाएगा तो रुको जनाब नहीं है दफतर में आगज नहीं है तो फिर कहां गये मालूम नहीं कस्वे में है क्या नहीं मालूम सेल फोन सेल फोन है क्या मालूम नहीं सुनिए उनसे मिलने के लिए किस से मिलना होगा मालूम नहीं तुम्हारी तंखवा कितनी है मालूम नहीं महतर्मा मेरे साथ चलिए इसे तो ये भी इल्म नहीं होगा, इसके वालदेन को होना है अब क्या करेंगे हम, अब तो तुम्हें ही किसी ना किसी तरीके से मालूमात हासिल करनी होगी आप यहीं रुकिए मोतरमा, सुनिए जनाप, आपको एक बात पता है अब यहीं कि हम दोनों एक ही भी रादिरी के हैं, आप भी चौकिदार, मैं भी चौकिदार आप दिन में ड्यूटी करते हैं, मैं रात में ड्यूटी करता हूँ इनकी तंख्वाँ से तो अबारा गुजर बसर भी दिनी होता है, शराब पियें तो दो रोज, पत्ता के लिए तो आदा घंट है अच्छा, अब यह बताईए, कि वो कहा हैं? मालूम नहीं वाके नहीं मालूम है? वो शायद गौवा गहा है लेकिन मुझे मालूम नहीं इससे तो कुछ भी मालूम नहीं मैं यहीं हो आया? मेरा नाम क्या है? मालूम है या खुदा भूक लग रही है मेरे पैत डर्द कर रहे इस विरान जजीरे पर कुछ भी नहीं मिल रहा है या खुदा लगता है भूख से जान निकल जाएगी पता नहीं यह खाने की चीज है या नहीं यह अगर जरीला हुआ तो इस विरान जजीरे पर पागलों की तरह घूंदता रहूंगा ज़रूर वह पिछले जलम का दुश्मन है शायद इसलिए लगता है वह अपनी दुश्म मुझसे निकाल रहा है या खुदा यह लोग तो खापी कर मौज बस्ती कर रहे हैं मैं क्या करूं तो क्या कहा था आपने चारों तरब समंदर है शाम तक लोटाएगा कहा आया वह क्या हनुमान जी है जो ओड़कर समंदर पार कर जाएगा देखते हैं और कितनी देर गुमत लग रही है यह लीजिए आपका खाना कि वह भूखा होगा और हम खालें आपका दिल कैसे कर रहा है मुझे बहुत ज़्यादा भूख लग रही है इसका स्वाद तो बेमिसाल है जल्दी शुरू कीजिए नहीं तो आपकी बिर्यानी बेस्वाद हो जाएगी कि आपने जो पेकेट रक्टा वो कहा गया वहीं रक्राइब अस्च्छी से देखिए आपने तो यहीं रख्रा था ना यह वह बंदर ले गया होगा बंदर यह आप कैसी बाते कर रहें अभी आपने कहा कि यहीं रखा था और अभी आप कहरें कि बंदर अशोग देखिए वह वहाँ है वह प्राग रहा है प्रिस्वी रुक जाओ प्रिस्वी रुक जाओ रुक जाओ हम तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे अलम्पिक में हमारे लोग कभी गोल्ड मेडल नहीं जीते इसे देखकर लगता चार पांच मेडल तो हांसित करी लेगा आपको यहां मश्खरी सूज रही है क्या हुआ भाई आपको ठीक से नीन नहीं आ रही है नहीं मोतरमा नीन नहीं आ रही है और आएगी भी नहीं गोव कभ आएगा भाई गोव हमारे पास नहीं आएगा हम गोव के पास जाएंगे लगता है कोई स्टेशन है मैं जाकर कॉफी लेकर आता हूँ वक्त क्या हुआ जनाब टाइम टाइम क्या हुआ है अजीब किस्म का आदमी है यह तो आदेल्ग गोव है वाही है क्युआ आदिक आदेल्पन ऑम हम अँ़ हमया थढ़ देवाश वे यहीं झел झाले तो झाले है misschien फötा एाँ झाले येips हमल्र ये उल्यक को फेडतück को प्रेख्ट को तर dal पुर डिर चरे और Eu afar सुनिये! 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 रुकिये! अभी तक आप कहां गायब थे? जवाब दीजे ना! सुनिये! रुक जाओ! मैंने देखा! रुक जाओ! रुक जाओ! रुक जाओ! ठहरिये! आप लोग कौन हैं? हम अंध्रा से हैं! अंध्रा अंध्रा उनके साथ तुम्हारा क्या रिष्टा है? चलो! पुलिस्टेशन में जाके बात करेंगे! चलो! कौन हो तुम? और तुम कौन हो? गोवा किसके लिए आये हो? चोरी करने? स्मग्लिंग करने आयो? बताओ! दहशतगर्द हो तुम दुरो! बोलो! यह सब गोवा का बिल्ट अप है! तसकरी की बात करेगा फिर कहेगा दस कतल किये हो! ऐसा बिट अप नहीं करेगा तो हम पैसे थोड़ी देंगे! चलो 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 तो! हर रियासत की पुलिस की यही यादत होती है! उपर नीचे इनकी जेवे भरनी होती है! यही हकीकत है! निकालिए! पैसे निकालिए! क्या कहा? यह लिजे जनाब! हम जाते हैं! यह पैसे लिजे रिशुवत दे रहे हो मुझे! मुझको रिशुवत दे रहे हो है! तुमारी जुर्रक कैसे होई? इस आपनी को फारण कैद में डालो! इन दोनों की उंगलियों के निशान लेकर अंदरा पुलिस को इत्तिला करो! पुराने रिकॉर्ड्स की जाच करो! ले जो इनको यहां से! उटाओ! उटाओ! चलो! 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 अंदर चलो! जाता हूँ! जाता हूँ चनार! बैठो यहीं! तुम्हारी इस बेवकुफी की वज़े से यह हश रहो गया! क्या बताओ मोहतर्मा? बुझे लगा चौकीदार की तरह यह भी मान जाएगा! अभी साफस से हमें उपर वाला भी नहीं! जनाभी बचा सकते हैं! अच्छा उन्होंने बॉम फेकना कब सीखा? या अला! बॉम से मुझे याद आया! बॉम का तो जिक्र भी नहीं करना है! वरना हमारी कपर यहीं खुच जाएगी! ऐसे हरकते करेंगे तो जिंदगी जीने की क्या जरूरत? और उन्हें ढूरने की क्या जरूरत? मैं मरना चाहती हूँ! आप ऐसे रोये मत! क्षी अर्वाता है! रह जूँ स्ना की की अरूरत आप भादऴ तेया जिए क्या पार का है व्रावत चाहती हॉआ वर्कोड़ वरे थ Wireless हम एंवर कля Epic र बन एंवर शरनेते एंन हम एंवर हmak जए ख्या आइ हम एंवर एंवर हम बहुत बहुत शुक्रिया आप वाह बहुत खूब मैं बेकसूर हूँ ये जानकर और सुल्तान मेरी तरह दिखता है इसलिए मेरी कुर्बानी दे कर उसे गिरफतार करना चाहते हैं आपको ये हक किस ने दिया तुम्हारे वालिद ने वो एक मिलिटरी मैन है और वो अपनी तरह अपने बेटे को भी वतन परस्त बनाना चाहते हैं ये हक देने से पहले मुझ पर यकीन करने वाली रेंटका के बारे में सोचा है मेरी पहली रात भी नहीं मनी थी तुम इनके बारे में क्या जामते हो देश के लिए अपने परिवार की गुर्बानी देने वाले बहादू रही है एक उग्रबादी की रिहाई के लिए अपनी बीवी बच्चों को मारने के धमकी के बाद मुनोंने नहीं बख्षा और अपनी बीवी बच्चों को खो दिया किस लिए? वतन परस्ती आपको इससे मिला क्या? आपके घरवाले वापस आ सकते हैं क्या? आखिर आपको मिला क्या? खुद को सुकून ये खुद से गद्दारी है ना है बेपना खोशी गैर मुल्कियों की सेक्डों साल तर घुलामी करने वाले हम लोगों को अगर आजादी की लड़ाई में कितने ही वतन परस्तों ने अपनी कुर्बानी नहीं दी होती तो आज हम इस तरह चैन की सांस ले रहे होते क्या? क्या किया है हमारी हुकुमत ने उन वतन परस्तों के लिए सिर्फ 20 सड़क पर बुत बनवाने के अलावा? खुदा की अबादत करते हो वैसे ही उनके बुतों को देखकर हमें उनकी बहादुरी के कारनामों का पता चलता है लेकिन उनकी खुआशे हम पूरी कहां कर रहे हैं? घैर मुल्कियों से कारोबार करने के लावा, रिश्वत को कौम मानने वाले जालिम सियासत दानों को उनकी सजा से बचाने के लिए, उनके पास की जरूरत से जादा पैसों को स्विस बैंक पे जमा करने वाले बड़े अपने मुल्क के लिए मैं आप लोगों का साथ दे रहा हूं, ये मेरे खानदान को खबर कर दीजिए जरूर, आज ही मैं गोआ जाकर खबर देता हूं शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया जनाब, ये उड़ गया मारो कम बखत को इंस्पेक्टर, इंस्पेक्टर प्लीज, महरबाने करके छोड़ दीजे, मैं आगीकत बताती हूं, मैं उनकी बीवी हूं क्या, तुम सिल्तान की बीवी हो? नहीं, मेरे शोहर का नाम पृत वीराज है तुम जुट बोल रही हो, कॉंस्टबेल, इन पर भी थर्ड डिग्री अप्लाई करो नहीं आप, आप माफ कीजी रियनू का जनाब, यहां मेरा पुरा हश्र हो गया है, पांच मिनट पहले आना दे ना, हवालात में बंद करके मार मार के चमणी उतार दिये जनाब इंस्पेक्टर, छोड़ दीजे नहीं कॉंस्टबल, उन लोगों को रिया कर दो यस, यस हां हिलना नहीं नहीं सुल्तान को पकड़ो के तुम हां हिलना मत इतनी जल्दी हाथ आओग यह कभी सोचा नहीं था सुल्तान हाहा सुल्तान नहीं मैं हूँ मैं हूँ जनाब दोस्त भूत खूँ प्रिथवी जब और दस्त स्याइडी अफसर होने के बावजुद मैं नहीं पकड़ पाया तो वो लोग क्या पकड़ पाएंगे अब बेशक हम तुमें उस मिशन पे भेज सकते हैं देखो ये गोवा रेलवे इस्टेसन से हासिल हुआ सुल्तान का सेल फोन है इसमें के सारे नंबर को ट्रेस किया गया है सारे कॉल एकी नंबर पर किये गया है और वो नंबर वंदना नाम के खातुन का है वंदना और सुल्तान का क्या रिष्टा है ये हमें नहीं मालूम अब तुमें ही उसकी मालूमात हासिल करनी होगी तुम चाल ढाल से सुल्तान ही लग रहे हो तुम सही निशाने पे लगने वाले हत्यार हो मैं खुदा से दुआ करूँगा कि वो तुम्हें हर कदम पर कामयाबी दे शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया ये कामयाबी मुल्क के लिए वक्फ है कहा हो तुम? बिल्कुल तुम्हारे रूबरू है वाह, सुल्तान तो असल मर्द है ये क्या? तुम मुझे देखते ही ऐसे गले मिलते हो कि मेरी रड्डियों का चूर मा बन जाए अब ये ऐसे खड़े हुए हो ऐसा क्या? मुझे ऐसे उठाकर चारपाई पर लिटा देते थे ये काम भी मुझे ही करना पड़ेगा क्या? अब भगवान को सुना रहा हूँ शोहर बीवी के बीच में ऐसी मकनातिसी कुवत क्यों दी? अल्ला ना क्या कर भगवान क्यों कह रहे हो? लगता है तुम्हारा दिमाग खराब हो गया नहा कर अपना दिमाग ठंडा करो चलो, आओ अरे पाप्रे अलो मैं प्रिथवी बोल रहा हूँ इस खातून से कुछ नहीं पता चलेगा सुल्तान के मुतालिक कोई राजपता नहीं कर सकते किसी तरह से सुल्तान के घर का पता हासिल कर लो जरूर, जरूर, रखता हूँ किसका फोन था? खूप ही आया क्यों मूट खराब है क्या मैं मूट बनाऊं क्या नहीं अभी परेशान मत करो मुझे इसी वक्त घर जाना है ओके तो चलते हैं भाई अमा कैसी हो अमा? यह क्या हो गया ऐसे? क्या अमा? ऐसे क्यों देख रही हूँ जैसे कभी देखा ही ना हो? नहीं कुछ नहीं बेटा रुको मैं चाय लेकर आती हूँ इसे ताज्यूब क्यों हुआ मैं अभी अपना रूप बनाता हूँ आप कब तश्रीफ लाए? जादा चर्वी चड़ गई है क्या? मेरे घर में आते ही तुम्हें क्या करना चाहिए? शराब पिलानी चाहिए और तंदूरी चिकन बनाना चाहिए और सिग्रेट पिलानी चाहिए जल्दी जल्दी सारा इंतिजाम करो पहले चाहिए लाओ जी जरूर देजिये अमिजान सुल्तान मुझे लगा था कि ये सुधर गया पर ऐसा नहीं है अरे नूर पारसल आया क्या? आपके सामने रखा हुआ है भायजान तुन्हें शराब पी है? नहीं भायजान आप ऐसा क्यों बोल रहे हैं? मैं दुबई में हूँ नूर मस्खरी मत की जी भायजान मेरे सामने आप खरके अंदर गये हैं खामोश खुदा कसम भायजान वंदना भी आपको छोड़ कर गई है वंदना खुदा टुदा वंदना कर तुदा वंदना वंदना भायजा सक्षाइब सबस्टस सबस्टस काने! मैं सुल्तान, दुबाई से, तुम दुबाई से बोल रहे हो? अभी तु मैंने तुम्हारे घर छोड़ा है हलो? हलो? नहीं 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 हलो? फंदना, हलो? यह मर गई, हम अप्रित्वी को तुरंत होश्यार करना होगा अप्रित्वी अप्रित्वी जो इस घर में आया था, वो मेरी तरह कैसे दिखता है? यह सवाल नहीं करूँगा मेरी तरह दिखने वाला जो शक्स यहां आया था, उसे मेरी अम्मी और मेरी बीबी होकर भी तुम लोग कैसे नहीं पहचान पाई? यह भी सवाल नहीं करूँगा मुझे सिर्फ एक ही हकिकत जाननी है अम्मी, कि वो तुम्हारा बेटा है या फिर मैं उसकी अम्मी का बेटा हूँ या यह कोई धोखा है, या वाकई वो मेरे जैसा ही दिखता है, जवाब दो, कौन है वो? तुम्हारा भाई है अब्बू के इंतिकाल के बाद पैदा हुआ था, या उससे पहले पैदा हुआ था? एह, मैं तेरी वालिदा हूँ, मुल्क से गद्दारी के साथ तुने इंसानियत और कानून को भी धोका दिया है, अपने वालिदा को गाली मत दें ये सुल्तान जरा भी जजबाती नहीं है, गलत करने वाला चाहे मा हो, बीवी हो या बहन हो, सब खत्म, जवाब दो, वो मेरा भाई कैसे है? तुम दोनों जड़वा भाई हो, हम लोग एक गरीब खांदान से तालुक रखते थे, तुम दोनों को दूद ना मिलने की वज़े से मरने की हालत हो गई थी, एक फौजी अफसर जिसकी कोई आलाद ना थी, उसने कहा कि आप अपनी आलाद में से एक मुझे दे दो, उसके शायद मेरी परवरिश में कमी रह गई, और तुम एक शैतान बन गए, लेकिन उस फौजी अफसर की परवरिश से वो फौरेस्ट अफसर बन गया, इससे बहतर होता कि तुम्हारे बजाए उसकी परवरिश करके मैं फक्र से जीती, मुझे जिस बात का खौफ थाज वही हुआ, आप महुत के करीब से लोटे हैं, हर वक्त चहन्नम की जिन्दगी बसर करने से, एक बार मरना बहतर है, मार दीजिए, हम सब को गोली मार दीजिए, मार डालिए, हमें मार डालिए, मार डालिए, मार डालिए, अम्मी, ऐसे बुलाए काफी अर्सा हो गया ना, लेकिन भाई ने मेरी आँखे खोल दी अम्मी, मेरा फर्ज मुझे याद दिलाया तुम्हें इसी बात का अफसोस है ना, कि मैंने ऐसी आउलाद क्यों पैदा की? और तुम्हें इसका अफसोस है कि मैं ऐसे शक्स की बीवी क्यों हूँ? ऐसे इंसान के जिन्गी का कोई मतलब नहीं है छोटे भाई के हाथों मरने से बेटर है कि उसके रास्ते पर चलकर उसका बड़ा भाई एक नेक इनसान बन जा है सौ साल जिन्दा रहो ये अम्मी की दुआ लेने वाला बेटा बनकर जिऊँगा मैं अपने शोहर को देखकर बीवी को फक्र हो, मुझे पर उसका यकीन हो, ऐसी जिन्दगी जिऊँगा मैं रेवती, गलत तरीके से कमाया हुआ ये सोना हीरा सब उनके सुपूर्ट कर दो, मैं हथ्यार डाल दूँगा मैं खुद जा सकता हूँ, लेकिन वो मुझे देखते ही गोली मार देंगे, मौत क्यों खौफ से नहीं मैंने आप लोगों के लिए अपनी जिन्दगी जीने का फैसला कर लिया है अब मेरी जान को कोई खत्रा ना हो, इसलिए ये जानकारी लेकर जाओ, कुछ रोज के लिए मैं सजा भूगतने को तैयार हूँ, फिर हम सब खुशी-खुशी जीएंगे, हमारी इस खुशी में हमारा भाई भी शरीक होगा, अब हम सब मिलकर रहेंगे ये सुल्टान की बीवी है, उसे अंदर आने दो अब आपरोवर बनकर आई हो क्या, नहीं, मेरे शोहर हत्यार डालने के लिए राजी हैं, इसमें उनके गलत तरीके से कमाए हुए सोना और हीरे मौजूद हैं, रुकिये, खुद ना कर उसने तुम्हें क्यों भेजा, नजर आते ही आप उनको गोली मार देंगे, इसलिए उन्होंने मुझे भीजा है, अगर आप उन्हें माफी की सौगात देंगे, तो बात में देखेंगे, तुम्हारी बिंदी, बंगल, सूतर, चूड़िया, सोने के गहने ये सब आमने नहीं मांगे, अपने शोहर को हत्यार डालने के लिए कहो, मेरे शोहर पर आपकी नजर बड़ी, तो मेरा ये हाल हो जाएगा, आप पुलिस वालों की उनके साथ कितनी दुश्मनी है, इससे मैं अच्छी तरह वाकिफ हूँ, सिर्फ एक नहीं हजारों गोली उनके जिस्में उतार देंगे, फिर भी गुस्सा कम नहीं होगा, ये औरत जो कह रही है, ये सच है या जूट है ये जानने के लिए, हमें पता करना चाहिए कि सुल्तान ने सुना और हीरा भेजाए की नहीं, आज बच्छा मुझने जाहिए, ये बच्चा नहीं चाहिए, तुम्हें इस बच्चे को मार के कोई फैयदा नहीं होगा अभी होने वाली सारी बरबादी की वज़व वो सुल्तान है वो अब खुद अपनी बीबी को भी तकलीफ देने लगा देखा उसने हमारे साथ तुम्हें भी खत्म करने की कितनी बड़ी साजिश्की थी अगर तुम्हारे पास उसे पकड़वाने के लिए कोई सुराग है तो बताओ मैं वागाई नहीं जानती जनाब वो का बाता है और कब जाता है किसी को नहीं पता होता अम्मी को अम्मी और मीवी को बीवी उसने कभी नहीं समझा उसने खुद मुझे गाड़ी मिला कर रास्ते में आटो में बिठा कर आपके दफ्तर बेजा था जनाब कम से कम उसका फोन नंबर या मोबाइल नंबर तो पता होगा फोन नंबर वो बार बार एक नंबर पर कॉल किया घरता था फोन नंबर याद है नंबर पच्चीस मस्जिद गली जनाब अशोक उसका मिशन नाकाम्याब हो गया ये खबर उसे हो चुकी होगी मैं अभी वहाँ जाके देखता हूँ कोई सुराग मिलता है या नहीं आप हेड़क्वार्टर जाके फॉलो कीजिए अरे रुकर को मैं भी आ रहा हूँ थर्णिधन के चली अच्छान नाके ले जाँ करो सुराटर जो ठीच कर वच्छान को तेम अरे ख़ग्दन हमार्ण तेम प्रेटर जाम मैं अर बच्टर अवार्णा हमार्णा-वर्णान तेम उनलान को सुराई हो ये आजर वाव तेमें अवर्णान वो घर है हमें अंदर की सारी खबर चाहिए येलो माइक इसे तुम हमें खबर करना हम इंतिजार करेंगे अ हुआ आएए भाबी तश्रीफ लाइए कि वो कहा है कि कि अपने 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 से तुम्हें काना खिलाया तुम मुझे भावी कहते हो लेकिन तुमने मेरे पेट में चाखू बार दिया पर अपर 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 शर्फ भाई हुआ नाउा फड़ नाउ अगज झाउ नाउखन हुआ। झाल! झाल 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 हुआ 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 है जनाप जनाप दोस्त कुछ तो कड़ बड़ है उस दिन तुमने कहा था कि अगर तुम शहीद हो गए तो बहादुरी के मिडल अताकर में चुदा हो जाओंगा मैंने अपनी सिम्मेदारी अच्छे से नभाई अशोक मुझसे वादा करो अगर मैं मर भी जाओं तो भी हमारा मिशन बंद नहीं होगा मिशन चारी रखना मिशन चारी रखना भारत माता के जैंग हां हां आती हूं आती हूं बेटा मेरा पच्चा बेटा तुम आ गए बेटी रेडु का देखो कौन आया है सुनिय जी हमारा बेटा आ गया है बेटा तुम्हें पूरी नज़र लगी होगी बेटी जल्दी जाकर हल्दी का पानी लेकर आ बेटी की नज़र नहीं वक्त देए सुल्तान की बीवी की मौत का जिम्मेदार मैं हूं यह जानकर उसने मेरी बीवी को मारने की कसम खाई है यह खाबर मुझे अभी मिली है कमान चलो जल्दी करो एक हफता तुम्हें गायब रहना होगा बेटा अभी अभी तो आया नहीं फिलहाल कुछ बत कहिए मेरे पास वक यहायइ है अम्मा अम्मा मिटळा तुम वापस आ गए ये अपना कोई सामान भूल गया होगा आप अपंक कैसी बाते करण्यव के रनुका कूमि दू हमे लें गाये थी किसे मैं ले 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 कर गया मैं लेकर गया तुम इन यह तो ले कर गया कि पो सुल्टान कहा है? रेडूगा को तुने कहाँ सपाया है? नहीं, मुझे नहीं मालूम अपलाइब हालो जनाब अशो कौल ट्रेस करो कौल की जानकारी लेने के लिए कौल ट्रेस करने को कह रहे हो प्रित्वीकी बीवी का तुने क्या किया? उसकी इज़त लुटने के लिए नहीं लाया हूँ अगर नूर को आज नहीं छोड़ा तो मैं इसकी जान ले लूँगा सुल्टान तू मेरा भाई है मेरा अपना भाई कल मैं इस मुल्क का सुल्टान बनूँगा उस सुल्टान के भाई हो तुम उन लोगों का साथ देकर तुम्हें क्या हासिल होगा नमाकूल नूर को रिहा करवा दो जिसने तुम्हारी बीवी का कतल किया उसकी रिहाई चाहते हो जिसने मुझे पकड़वाने की कोशिश की वो मेरी बीवी कैसे हो सकती है तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हें भाई समस्कर में माफ कर दूगा तुम्हारी बीवी की बोटी-बोटी काट कर पेटी में डाल कर भिजवा दूगा तुम्हारे पास नहीं, तुम नूर की रिहाई चाहते हो ना नहीं, नहीं, नहीं सिर्फ नूर की रिहाई नहीं उसके साथ एक हजार करोड भेजने होंगे हिंदुस्तानी रुपिय नहीं मुझे अमेरिकन डॉलर्स चाहिए सौ मिलियन डॉलर्स लेकर तुम क्या मुल्क छोड़कर फरार होना चाहते हो है? मैं ये मुल्क क्यों छोड़ूँगा मुझे तो इस पर हुकूमत करनी है फिर तुम, तुमारी फॉज, तुमारी पुलिस सब को मुझे सलाम करना होगा तुम खौप देख रहे हो बहुत गुफ्तगू हो गई तुमसे नूर के साथ हजार करोड कहा भेजना आई ये बताऊंगा 24 घंटों का वक्त है अगर राजी नहीं वे तो देश के सियासत दानों को मिसाइल से उड़ा दूगा मैं अबे ओ, क्या सोच रहा है दे, पैसा दे क्या है मुलन एंप एंप नयुब। अशोक साहब कहा जा रहे आप हैड़ कोड़र में पैगाम देने के लिए क्या कहेंगे स्पेशर कमांडोल भेजने के लिए कहूंगा हाप ऐसा मत कीजिए या हुक्म देने वाला मैं हूँ उसके कबजे में मेरी बीबी है हमारे लिए हमारा मुलक एहमियत रखता है तुम्हारी बीबी नहीं अशोक साहब अशोक साहब फायर अभी भी आप जाना चाहते हैं क्या नहीं कुछ बत बलो हम दो ही काफी हैं हम हुआ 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 है अरे कुछ न बोलो यार भशीर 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 सुनघे हो अरे कुछ बोलो यार क्या हुआ यार अरे कुस्तों बोलो कुछ गरबड़े जनाब है तुम्हारी रेनु मेरे कबजे में है हत्यार डाल दो नहीं तो इसे खत्त कर दूगा सुनिये बुलाओ जोर से बुलाओ बुलाओ प्रिथ्वी तुम्हें जानिब जाओ मैं वह जानिब जाता हूं कि अच्छोग साहब कि क्या आप मेरी बीवी के लिए हत्यार डाल रहे हैं बीवी बच्चों को खोने का दर्द क्या होता है कि इससे अच्छी तरह से वाकिफ हूं मैं जनाब अशुक कि खुदा हिफासद करें कि आए आए जनाब अशुक आए तश्रीफ लाइए आए रेडुक आपको रिहा कर दो हाँ मेरा हम शक्ल कहां है अल्ला को प्यारा हो गया तुम निहायत हिम्मत वाले हो हर भारतिय हिम्मत वाला है मैं भी तो भारतिय हूं नाई जिस रोज तुमने दुश्मन मुल्क से हाथ बिलाया उसी दिन अपने आपको भारतिय कहराने का हक खो दिया समझा तुम इस मुल्क को बेहत पसंद करते हो मेरे जिस्म को काट कर मेरे खून से पूछोगे या मेरा सीरा चीर कर मेरे दिल से पूछोगे तो वो भी यही कहेगा क्या दिया इस मुल्क ने करोडों नौजवानों को बेरुसगारी लाखों औरतों को तवायफ बनाया घैर मुल्की लोग तुमारे सर पर नाच रहें यहां प्यास खरिदने पर भी टैक्स लगता है तुम लोग ऐसे मुल्क से मुहबबत करते हो क्या यह मुल्क वो मुल्क है जहां दुनिया की बड़ी बड़ी हस्तिया पैदा हुई है गुंडे बदमार्श एलेक्शन में जीत कर नाकाबिल लोग वजीर बन जाते हैं और तालीम याफता और आला अफसर उन सियासत दानों को सलाम ठोक रहे होते हैं नहीं इसलिए आपको तब्दिली लाना जरूरी है कल मैं इस मुल्क का सुल्तान बनुगा तो काला बाजारी को खत्म कर दूँगा चोरी करने वालों के चबडी खिचवा दूँगा रेप करने वालों को सूली पर चड़वा दूँगा गुप्त काल को स्वेंड काल कहते हैं न, फिर से वही वक्त लाओंगा, राशन के लिए सडक पर कतार में नहीं खड़ा होना होगा, मैं दोनों हाथों से रियाया में दौलत लुटाओंगा तब तक ये मुल्क सलामत रहेगा तब न, क्यों नहीं रहेगा, मैं इंसानों को खत्म करूँगा, लेकिन इस मिट्टी को नहीं तुम मुगालते में हो, ये सब दिन के खुआब हैं, तुम जिनका साथ दे रहे हो न, वो हिंदुस्तान की बर्बादी चाहते हैं, बर्बादी, दुश्मनों से हाथ मलाया है तुमने यहाँ मिसायल लगा रखिया जिसके खास निशाने पर, मुलक के दिल्ली, मुंबई, कॉलकाता, चैननाई, हैदराबाद जैसे शहर हैं, इन खास शहरों को तबाह करना चाहते हैं ये लोग, अगर यकीन नहीं होता है तो तुम खुद इन से पूछ लो बोलो भाई, बोलो, अल्ला के वास्ते बोलो, तुम मुझे सुल्तान बनाओगे, लेकिन इस मुलक को तबाह नहीं करोगे, बोल दो बस अगले दस मिनट में, तुम्हारे मुलक को हम तबाह कर देंगे नहीं, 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 मैं नहीं मानूँगा, इतनी सुम्र में, इतनी सुम्र में मैं गाउं से भाग कर ट्रेन पकड़कर आपके साथ हां मिला था तब से लेकर आज तक मैं आपके साथ साए की तरह इसलिए साथ हूँ क्योंकि तुम सुल्तान हो सुल्तान हो जोर जोर से मेरे कानों में कहते थे अब ये क्या करने को कह रहे हो अगर आप शहरों को तबाह कर दोगे तो क्या मैं कबरिस्तान पर हुकुमत करूगा लाशों की गद्दी पर बैठूगा जबाब दो जबाब दो फिर मेरे खातिर क्या बचेगा बंजर जमीन विरान शहर मैं खून पीने वाला हैवान बन गया था इंसानियत का दुश्वन बन गया था मैं इस मुल्क में एक ही सुल्तान होगा और उसी की हुकुमत होगी ऐसा कह नहीं हुआ तो मैं तुम लोगों को खत्म कर दूँगा रनारी सुल्तान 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है सकतलजू प्रोहर बहुता है अम्मा अम्मा चले जाई आप लोग यहां से चले जाईए यह बेहत खतर नाक है जाईए आपके जाज भी जा सकती है मेरी मौत भी हो जाए तो कोई बात नहीं साब भी तो अपने बच्चों को ही खा जाता है ना तो इस मुल्क को तबाह करने वाले साब की तरह है तेरी जान देलूंगी मैं तुमने जल्दबासी कर दी इस बम के बारे में जानने के बाद इस शेर ने अपनी फितरत बदल दी सुल्तान मर गया अम्मा वो मुझे सुल्तान नहीं बनाना चाहते अब इसका इल्म होने के बाद मैं पूरी तरह सब बदल गया हूं हाँ याकीन करो अम्म हुआ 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 है सुल्णान रुकिये ! करीम मतंआइ ! मतंआइ ! मेरी वज़े से यह मिल्क तबाह नहीं होगा ! लेकिन अगर यह रहा तो पूरी दुनिया के लिए खत्र है ! इसे कैसे खत्म करना है ? इस जालिम को कैसे मारना है ? मुझे बखुबी इल्म है ! मैं सब जान किया हूँ ! मैं ऐसा नही प्रिहोने दूंगा! प्रिहोने दूंगा!